देखेंगे प्रश्न नंबर 68। इस प्रश्न में हमसे कह रहा है कि the mean kinetic energy of a particle of mass m moving under a constant force in any interval of time when u1 and u2 are initial and final velocity is given by। हमसे पूछ रहा है इसकी एवरेज काइनेटिक एनर्जी, है ना। देखते हैं मीन का मतलब क्या हुआ, वही एवरेज की बात कर रहा है, औसत गतिज ऊर्जा की वो बात कर रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें पता है कि काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या होता है। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या होता है, नॉर्मली काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी हमारी, एक बटे दो एम वी स्क्वायर, एक बटे दो एम वी स्क्वायर, है ना। तो हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे प्रारंभिक वेग क्या है you one, फिर क्या था you to. पहले इनिशियल वेलोसिटी जो थी हमारी you one थी और जो फाइनल वेलोसिटी वो कितनी है you to. तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एवरेज वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो अगर हम एवरेज वेलोसिटी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा you one और ये कितना हो जाएगा you to, और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा टू। ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा एवरेज वेलोसिटी। तो अब निकालते हैं हम यहाँ पे एवरेज काइनेटिक एनर्जी, है ना, निकाल दिया जाए average, average kinetic energy, average kinetic energy, है ना। अब हमें निकालना है औसत गतिज ऊर्जा। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एक बटे दो, ये फार्मूला है, m को चुपचाप बाहर करेंगे और ये रखेंगे v, वेग हमारा कितना दिया गया है u1 plus u2 by two का होल स्क्वायर। देखिए होल स्क्वायर नीचे चार आएगा तो ये एक बटे आठ हो जाएगा, एक बटे आठ m इंटू ये हो जाएगा u1 plus u2 का होल स्क्वायर, यानी कि u1 square plus u2 square plus two u one u two. और ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया था तो 68 में डी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, है ना। हमें एवरेज यहाँ पे एवरेज काइनेटिक एनर्जी निकालनी थी, तो हमने क्या किया, सबसे पहले एवरेज वेलोसिटी निकाली, फिर उसके बाद काइनेटिक एनर्जी के फार्मूले में रख दिया, तो एवरेज काइनेटिक एनर्जी निकल जाएगी। एवरेज वेलोसिटी क्यों निकाली, क्योंकि स्टार्टिंग में इनिशियल जो वेलोसिटी थी वो you one थी और इसकी लास्ट वेलोसिटी यानी कि फाइनल वेलोसिटी जो थी वो क्या थी, you to थी। तो हमें क्या करना है, इस पूरे प्रक्रिया के दौरान हमें इसकी एवरेज वेलोसिटी निकालनी है कि इसकी औसत चाल कितनी रही होगी, वो निकाल लिया, फिर उसके बाद रख दिया तो औसत गतिज ऊर्जा निकल जाएगी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।